Hello everyone, my name is Smith and you are watching technical government job all over India YouTube channel आज हम बात करने वाले हैं food department की IOE latest job vacancies के बारे में जहां पर male and female दोनों candidate eligible है, दोनों apply कर सकते हैं permanently आपकी ये government job रहने वाली है, best salary आपको pay की जा रही है so कौन-कौन सी vacancies के लिए notification आ गया है, किस तरीके से apply करना है कैसे आपकी इसमें selection and joining होने वाली है, क्या आपकी salary रहने वाली है, हर चीज को detail में cover करने वाली है वीडियो को starting से end टक जरूर देखना, proper screen share करके आपको बताने वाली हो किस तरीके से आपको इन vacancies के लिए step by step apply करना होगा तो वीडियो को last तक जरूर देखना, अगर आप चैनल पर first time आई हैं इसी तरह से चाहते हैं हर एक notification आप तक time पर पहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को subscribe करके, bell icon को press करके all पर click करना ताकि हर एक update आप तक time पर पहुंच जाए, बाकि इस update के इलावा और भी पहुत सारे department है, जिनकी vacancies आउट की जाच चुकी है आप अपने qualification, अपनी city या free district के accordingly हमारी official website www.clory.com पर visit करके, information लेकर apply कर सकते हैं लिंक website का description में आपको दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं, अगर आप इसको google पर type करेंगे ना, तो आपको first number पर हमारी official site मिल जाएगी चलिए ज्याधा time में ले तो यह बात करेंगे, food department की आई हूँ लेटर्स जोवी कैंसिस के बारे में कैसे apply करना है, क्या क्या eligibility रहने वाली है, कौन सी वीकैंसिस आउट की गई है, कैसे आपकी स्मिल selection and joining होने वाली है, हर चीज़ को detail में cover करेंगे सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा like जरूर कर देना, आपका एक like मोटिवेट करता है आपके लिए नएए अपडेट लेकर आने का बात करें हम 4 department की IHU latest job vacancies की बारे में, जहां पर male female दोनों apply कर सकते हैं, आपके इसी भी location से बिलॉग करते हैं, इन vacancies के लिए eligible apply कर सकते हैं सबसे वेले अगर मैं आपे बात करें type of job की, जो मैंने आपको starting में भी clear किया, यह आपकी permanent government job रहने वाली है नेक्स अगरम यहां पर salary की बात करें, best salary आपको pay की जा रही है, और यह जो hiring है, as a fresher आपकी hiring होने वाली है और directly यह government department की तरव से update आ रहा है, आपकी यह permanent job रहने वाली है, वो भी government ठीक है salary की बात करें तो level 12 के accordingly salary आपकी रहने वाली है, जो कि आपकी up to 78,800 in hand रहने वाली है तो काफी सारी candidate आप में इसे के लिए eligible यह apply कर सकते हैं नेक्स अगरम बात करें यह कौन सी position के लिए यह update है, यह food safety officer की vacances का update आ चुका है बहुत सारी candidate की मेरे पास comments आ रहे थे की food safety officer की vacances काव आएंगी तो finally notification आ चुका है, नेक्स से अगर बात करें इसमें fee की, अगर general candidate है उनके लिए 350 application fee रहने वाली है और other state की candidate के लिए 350 application fee रहने वाली है इसे के साथ OBC और BC candidate के लिए 250 application fee है, जो आपको online ही pay करने होगी, debit card, credit card, net banking आप कर सकते हैं जब मैं आपको बताऊंगी apply कैसे करने है, तब आपको बताऊंगी fee कैसे pay करने है, क्योंकि category की कोई भी हो, सबके लिए fee तो है उसके बाद SC, ST, physical handicap candidate के लिए 150 fee रहने वाली है क्यों 40 है, आप apply कर सकते हैं, प्लस आपको relaxation भी मिलने वाला है, जिसमें नॉर्मली OBC को 3 साल का ही होता है, SC, ST को 5 साल का, and others को as per nomsis में relaxation दिया जा रहे है काफी candidate आप में से इसके लिए eligible है, apply link भी activities के लिए किया जा चुक है, आगे मैं आपको proper screen पर चल कर बताने वाली हूँ, कैसे आपको apply करना है उससे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें, number of vacances की 200 vacances आउट हुई है, selection की बात करें तो इसमें आपकी 3 stages selection होने वाली है, जिसमें आपका पहले pre exam हो सकता है, means हो सकता है, उसके accordingly आपकी selection होने वाली है नेक्स अगर हम बात करें, in vacances के लिए eligibility की, जिन में candidate ने graduation या master's की हुई है, तो आप in vacances के लिए apply कर सकते हैं, जिरो ने भी relevant discipline में pass out की हुई है अब इसके लिए apply कैसे करना है, वो समझना जिरूरी है, तो इसके लिए मैंने आपको link description में ही दिया हुआ है, आप उस पे click करेंगे, नया interface आपकी सामनी open हो जाएगा, इस तरीके का आप देख भी पारें, अब last सामनी open हो जाएगा, यहां पर right inside में सिरफ आपको देखना ह आपको यहां पर login करना अपना username, password, mention करके capture डाल कर login हो जाना है, लेकिन आप login कब करेंगे, अगर आपने self-register किया हुआ है, मैं हमेशा आपको बताती हूँ, आप किसी भी job के लिए apply करें, self-registeration must होती है, जैसे कि right hand side में आपको option मिल रही है, registration के लिए, यहां पर click करना है, सबसे पहले अपने आपको register करना होगा, जहां पर अपना name mention करना है, contact number, qualification क्या है, अभी आपको यहां पर अपनी email id mention करनी है, contact number, alternate contact number, ठीक है, अभी यहां पर username, password आपको रहने वाला है, वो आपकी email id और password जो आप यहां पर रखेंगे, यहां पर create password की option आएगी, और यहां confirm password की option आने वाली है, तो जो आपनी create पर click किया, वही confirm पर आपको click करके आगे बढ़ जाना है, बस आपको submit पर click कर देना है, अब जो आपनी email id वहां mention की, वो यहां पर login के लिए mention करेंगे, password mention करेंगे, जो अभी capture code आपके सामने होगा, उसको आप mention करके login हो जाएंगे, अब login आप होगे, अब आपको apply करना है, post select करने होगी, आपका name mention करना होगा, contact number, father name, क्या आपकी qualification है, address आपका क्या है, permanent address क्या है, correspondence address क्या है, क्या qualification है, age limit आपकी क्या है, category कौन सी है, जो जो चीज़े आप देख पा रहे हैं, वो as it is आपको fill करते जाना है, उसके बाद next step आपका उसके बाद आपका successfully apply हो जाएगा, आपको department की तरफ से confirmation भी आ जाएगी, print out आपको जरूर लेकर अख लेना future reference के लिए, जो जो step मैं ने आपको बताया है, वैसी apply करेंगी, कोई problem आपको इसमें नहीं आने वाली है, बाकिस recruitment के इलावा और भी बहु सारी department की विकैंसिस आग अगर पहली बार आए है, आप नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, thanks for watching.